Hello and welcome to this special podcast on cricketing world cup 2023। दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है vijayibhav में, जो कि एक सीरीज बना रहा हूँ ये क्रिकेट के वर्ल्ड कप पर, और हर रोज मैं आपके लिए लेकर आऊँगा मैच का एनालिसिस, थोड़ा Funny Moments होगा और बहुत सारे मोमेंट्स को हम एंजॉय करेंगे कुछ फनी वे में और कुछ Interesting Analysis के साथ। तो हमारे साथ बने रहिएगा और पूरे वर्ल्ड कप का हम लोग साथ मिलकर लुत्फ उठाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कल जो मैच हुआ था अहमदाबाद में, अ, इंग्लैंड वर्सेस न्यूजीलैंड का। देखिए, अ, लास्ट जो वर्ल्ड कप हुआ था उसमें ये दोनों टीम फाइनल में पहुंची थी और बहुत ही क्लोज कॉन्टेस्ट हुआ था। तो मानो, अ, न्यूजीलैंड उसमें बहुत ही अनलक्की रहा था, अ, टाई हुआ था मैच, फिर भी, अ, इंग्लैंड को, अ, विनर घोषित किया था। तो मान लीजिए कि आज, अ, न्यूजीलैंड अहमदाबाद में उ-, उस वर्ल्ड कप का बदला लेने, लेने के लिए ही खेल रहा था, ऐसा मालूम हुआ, क्योंकि जिस तरीके से न्यूजीलैंड ने आउटराइट सिंगल हैंडेडली पूरा मैच जिस तरीके से खेला है और जिस कन्विंसिंगली जो, जो मैच उन्होंने जीता है, बिल्कुल hats off to New Zealand players की उनको क्रेडिट देना चाहिए। और इंग्लैंड के पास उनका कोई जवाब नहीं था। पहले इंग्लैंड, अ, बल्लेबाजी करते हुए सिर्फ 282 रन्स बनाए और जो रूट, अ, जो कि सबसे अच्छे बल्लेबाज है उनके, तो उन्होंने 77 रन बनाए। बाकी कोई खास ऐसा कोई बल्लेबाज नहीं था जो कि, अ, अच्छा खेल सका। लेकिन, अ, उनकी एक अप्रोच है, उनका ये जो बेसबॉल अप्रोच है वो वनडे या हो या टेस्ट हो, सभी जगह वो उसी अप्रोच के साथ खेल सकते हैं। लेकिन कल उनके पास, उनके साथ वो बैकफायर हुआ, वो इतने रन बोर्ड पर नहीं लगा पाए। और न्यूजीलैंड की गेंदबाजी की तारीफ करनी होगी, क्योंकि मिचेल सेंटनर ने सिर्फ 10 ओवर में सिर्फ 37 रन दिए और इंग्लैंड के बल्लेबाजों को बांध कर रखा था। तो बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस रहा और न्यूजीलैंड की टीम को आपको क्रेडिट देनी पड़ेगी, क्योंकि जिस तरीके से उनका फील्डिंग, बॉलिंग, बैटिंग, ये तीनों डिपार्टमेंट में जिस तरीके से उनका कॉम्बिनेशन है, ये वर्ल्ड कप के लिए बहुत ही मजबूत दावेदार टीम है। ये आप, आ, मान के चलिएगा कि न्यूजीलैंड को बिल्कुल हल्के में आपको नहीं लेना है। तो, अ, पहले उनका काम था, अ, इंग्लैंड को कम स्कोर में आउट करना, वो बखूबी किया।
और अ, इंडिया में आपको एक चीज़ मालूम होनी चाहिए कि यहाँ की विकेट स्लो होगी, टर्निंग विकेट होगी, तो स्पिनर्स को हेल्प मिलेगी और ये न्यूजीलैंड वाले बहुत ही अच्छी तरीके से जानते थे। तो इंग्लैंड के स्पिनर्स को उन्होंने गेम में आने ही नहीं दिया। उन्होंने जो पावर प्ले का इस्तेमाल किया, सात, साढ़े सात, आठ रन प्रति ओवर उन्होंने रन बनाए और एक भी मोमेंट ऐसा आने नहीं दिया कि पूरे गेम में इंग्लैंड को कभी वापस आने का चांस मिले। अ, जो उन, उनके ओपनर थे डेवोन कॉनवे और फिर वन डाउन आए अ, रचिन रविंद्र, क्या शानदार बल्लेबाजी की है। स्पिनर्स हो या फास्टर हो, सभी को अ, जोरदार ट्रीटमेंट दी, मेरिट पर खेला है, कोई एरे गहरे शॉट नहीं खेले थे, प्रॉपर क्रिकेटिंग शॉट के साथ उन्होंने बल्लेबाजी की। लेकिन इंग्लैंड के बॉलर को जो ट्रीटमेंट मिली है और बिल्कुल हेल्पलेस दिखाई दे रहे थे, चाहे स्पिनर हो या फास्टर हो, अ, सभी को उन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से खेला और रन रेट को एबव रिक्वायर्ड रन रेट के ऊपर ही ऑलवेज रखा था, तो कभी भी उनके ऊपर प्रेशर नहीं आया था। और इतनी शानदार बल्लेबाजी की कि इंग्लैंड के पास कोई कोई चांस ही नहीं था कि इस मैच में वो वापस आ सके और दोनों ने सेंचुरी लगाई। तो सबसे पहले तो इसका कॉन्ग्रेचुलेशन बनता है रचिन रविंद्र जो कि भारतीय मूल के हैं और डेवोन कॉनवे, उन्होंने 152 रन बनाए। तो ये वर्ल्ड कप की पहली सेंचुरी थी ये न्यूजीलैंड की ओर से, तो इनको कॉन्ग्रेचुलेशन बनता है और न्यूजीलैंड के लिए हेड्स ऑफ। देखिए, ये न्यूजीलैंड की टीम आपको बहुत साधारण लगेगी, उसमें कोई स्टार खिलाड़ी नहीं है एक केन विलियमसन को छोड़कर, लेकिन सारी टीम जो है वो बहुत ही बैलेंस टीम है। बैलेंस का मतलब ये है कि उसमें स्टार खिलाड़ी नहीं, लेकिन हर एक खिलाड़ी इंडिविजुअली बहुत अच्छा टैलेंटेड है और परफॉर्मर है, वो परफॉर्म करते हैं वो लोग। तो जैसे हमारे यहाँ विराट कोहली है या रोहित शर्मा है या हार्दिक पांड्या है, ये सारे स्टार खिलाड़ी है जिनका नाम बहुत बड़ा है। न्यूजीलैंड में केन विलियमसन को छोड़ के आपको ऐसा कोई बड़ा नाम वाला खिलाड़ी नहीं मिलेगा। तो ज़्यादातर वो बिना प्रेशर के आराम से खेल सकते हैं और उनकी बल्लेबाजी में बहुत स्ट्रेंथ है। नंबर टेन तक उनकी बल्लेबाजी है, तो वो प्रेशर नहीं रहता। मान लीजिए तीन चार विकेट आगे गिर भी जाती है तो भी बैटिंग में उनके डेप्थ है। तो इसीलिए अ, मैं न्यूजीलैंड को बहुत रेट करता हूँ इस वर्ल्ड कप के लिए। देखिए, न्यूजीलैंड को आपको बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए और पहली गेम देखने के बाद और इंग्लैंड को जिस तरीके से हराया है।
न्यूजीलैंड इस वर्ल्ड कप के लिए बहुत ही हॉट फेवरेट है मेरे ख्याल से। और इंडिया रोहित शर्मा और था, सारी थिंक टैंक हमारी जो देख रही होगी उनको भी ये लगेगा कि न्यूजीलैंड को हराना इतना आसान नहीं होगा, तो उनके लिए उनको खास स्पेशल प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। तो न्यूजीलैंड को जीत मिल चुकी है पहली गेम में, इंग्लैंड को बहुत ही करारी हार मिली है और इंग्लैंड को अब सोचना पड़ेगा कि उनका गेम प्लान क्या चेंज कर सकते हैं, किस तरीके से वो वापस आ सकते हैं। तो न्यूजीलैंड के लिए बधाई हो और न्यूजीलैंड ने अपना पहला ओपनिंग अकाउंट ओपन कर दिया है और स्कोर जो टेबल पॉइंट्स टेबल है उसमें भी वो आ गए हैं अभी। अब आज की बात करते हैं, आज पाकिस्तान और नीदरलैंड की जो मैच होने वाली है। वैसे आपको नीदरलैंड पर इतना वो भरोसा नहीं करना चाहिए कि नीदरलैंड पाकिस्तान को हरा सकती है, क्योंकि पाकिस्तान की टीम बहुत स्ट्रांग है और वर्ल्ड कप की एक दावेदार मानी जाती है, तो उस टीम को हराने पाना नीदरलैंड के लिए काफ़ी मुश्किल होना चाहिए। वैसे क्रिकेट में कुछ कहा नहीं जा सकता है, आ, कुछ भी हो सकता है, लेकिन ऑन पेपर पाकिस्तान टीम काफ़ी स्ट्रांग है और मुझे नहीं लगता कि नीदरलैंड उनको बीट कर पाएगी। हाँ, हालांकि सबकी नज़र रहेगी babar azam पर कि babar azam फिर से सेंचुरी लगाता है या babar azam कैसा खेलते हैं इंडियन विकेट्स पर, ये सब स्टैट पैडर्स लोग देखते रहते हैं। लेकिन on and average Pakistan hot favourite है आज जीतने के लिए। तो चलिए वीडियो का मैं एंड करता हूँ। दोस्तों मुझे बताइएगा ये आपको पॉडकास्ट कैसा लगा और आगे क्या देखना चाहते हो हमारे साथ शो में, और आगे मेरा प्लानिंग है इंडिया की मैच में कुछ हमारे साथ गेस्ट भी जुड़ने वाले हैं, तो ज़रूर मुझे बताइएगा, आपके फीडबैक मुझे मोटिवेट करेंगे। Thank you so much.